स्पन्द कारिका से यह विषय है आज जिस विषय पर हम चर्चा करने वाले हैं, और स्पन्द कारिका का यह विषय योगी की अवस्था का वर्णन करता है। किसके आधार पर करता है? तो स्पंद के आधार पर करता है। तो स्पंद का आधार लेने का तात्पर्य क्या है? बातें वही हैं जो शिव सूत्र में थीं, लेकिन अभी थोड़ा सा दृष्टिकोण बदल गया है स्पंद को समझाने के लिए। तो कल के व्याख्यान में हमने जो समझने का प्रयास किया वो ये बात थी कि सुख और दुख की जो संवेदनाएं हैं वो स्पंद नहीं है। यह संवेदनाएं स्पंद के कारण जरूर है, स्पंद से गुथा हुआ जरूर है, लेकिन स्पंद नहीं है। तो स्पंद तत्व से अलग है। इसी तथ्य को कल सप्तम श्लोक में बताया गया, छठे सातवें श्लोक में, यतः कर्ण वर्गो अयम विमूढ़ मूढ़वतस्य वयम सहांतरेण चक्रेण प्रवृत्ति स्थिति संहृति। ही। इस स्पंद तत्व के बाहर ही यह इंद्रिय वर्ग जो प्रयत्न करने का सीमित भाव है उसका अस्तित्व है, उसका उदय होता है इसी अंतःकरण के साथ। चेतन के समान मूढ़ भावों की उत्पत्ति होती है और इसी के कारण ही यह प्रवृत्त स्थिति संहार का चक्र चलता है। जी हाँ, स्पंद इसका कारण है, लेकिन स्पंद स्वयं सृष्टि प्रलय प्रवृत्ति इन सबसे अलग है। इस तथ्य को समझिएगा। स्पंद कारण जरूर है, लेकिन स्पंद स्वयं अलग है इस बात से। जैसे कि मिट्टी है और मिट्टी का घड़ा है, मिट्टी हो या मिट्टी का घड़ा हो, घड़े के अंदर मिट्टी का अपना अलग अस्तित्व है। घड़ा टूट जाए, घड़ा नष्ट हो जाए, मिट्टी तो फिर भी रहेगी। इसको बोलते हैं उपादान कारण, मटेरियल काउज।
मिट्टी तो फिर भी रहेगी, मिट्टी नष्ट नहीं होगी। घड़ा तोड़ दो आप, मिट्टी का घड़ा है, आप उसे तोड़ दीजिए, घड़ा टूट गया, घड़े का अस्तित्व खत्म हो गया, लेकिन मिट्टी का अस्तित्व खत्म नहीं हुआ, मिट्टी तो अभी भी है। वो घड़ा मिट्टी में गुथा हुआ है, अनुस्यूत है उसके साथ। वैसे ही स्पंद है। अब एक और बात यहां पर कि मिट्टी ने घड़े का रूप धारण क्यों किया? क्योंकि ये मिट्टी का स्वभाव है। आप मिट्टी को पानी का रूप दे दीजिए, नहीं, नहीं धारण कर पाएगा, मिट्टी कभी पानी नहीं बन पाएगी। आप मिट्टी को कोई दूसरा रूप दीजिए, नहीं, नहीं, घड़े का रूप उसके स्वभाव के अनुकूल है। घड़े का रूप धारण करना वो मिट्टी के स्वभाव के अनुकूल है, ठीक है। तो वैसे ही सृष्टि, स्थिति और प्रलय जो हो रहा है वह स्पंद का स्पंदात्मक स्वभाव है। It is the nature of spand because it is a wave form. तो स्पंद का स्वभाव है, ये उसकी प्रकृति है और कोई कर नहीं रहा है। स्पंद ऐसा है, स्पंदात्मक स्वभाव के कारण सृष्टि, स्थिति और प्रलय, जीवन में सुख दुख, दो चीजें हम शरीर को देखें तो हमारा शरीर भी दो एक्सेस में बटा हुआ है। तो ये सारी चीजें स्पंद से निर्मित हो रही हैं, लेकिन जो भी निर्मित हो रहा है, जो भी अस्तित्व में आ रहा है, वह सब स्पंद में गुथा हुआ है, लेकिन वो स्वयं स्पंद नहीं है। जैसे कि घड़ा मिट्टी नहीं है और मिट्टी है भी, घड़े का अस्तित्व खत्म कर दो लेकिन मिट्टी का अस्तित्व खत्म नहीं होगा। मिट्टी तो फिर भी रहेगी, स्पंद तो फिर भी रहेगा, बाकी सृष्टि, प्रलय, स्थिति चलती रहेंगी। यह सब स्पंद से अलग है, स्पंद से अलग है, स्पंद में गुथा हुआ है, अनुस्यूत है, ऐसी बातें बताई गई।
स्पंद के कारण ही प्रवृत्ति स्थिति संहार का चक्र चल रहा है। अर्थात यही जो बंधन का हेतु है वही मोक्ष का भी हेतु है। अर्थात यह जो स्पंद है यह बंधन का हेतु है तो मोक्ष का भी हेतु है। इसीलिए इसी के अंतः उद्योग उत्साह के द्वारा श्रद्धापूर्वक योग बल का आश्रय स्वीकारने से उस स्वतंत्र तत्व की प्राप्ति होती है जो स्वतंत्र है। घड़ा का बंधन है, मिट्टी का बंधन नहीं है। इन्हीं तथ्यों को समझाते हुए आगे लिखा गया, न हिच्छानोदन स्यायम प्रेरकत्वेन वर्तते अपित्वा आत्मबल स्पर्शात पुरुषस्तत् समो भवेत्। तब वह इच्छा शक्ति से आच्छादित हुआ योगी प्रेरक रूप से बरतता है और अपने आत्मबल के योग से वह साधक तो उसी के समान हुआ रहता है। मतलब स्पंद रूप अपने आप को बनाने की कोशिश करता है, स्पंद में ही जाने की कोशिश करता है, वही बनने की कोशिश करता है। निजः शुद्धा समर्थस्य कर्तव्य एष्वभिलाषिनः यदा क्षोभः प्रलीयते प्रलीयेत तदा स्यात् परमं पदम। जब तक यह माया में आवृत है और आत्मबल का स्पर्श नहीं होता तभी तक सुख दुख के चक्र में पड़ा रहता है, सुख दुख की संवेदनाओं में पड़ा रहता है। परंतु जब ही अल्पहंता रूप क्षोभ का लय होता है, जब इसका लय होगा, लय किसकी, किसका लय होगा जी? इन संवेदनाओं का लय होगा, संवेदनाओं की अनुभूतियों का लय होगा, तो परम पद की प्राप्ति होती है, परमार्थ की प्राप्ति होती है और परमार्थ विज्ञान की प्राप्ति हो जाती है। फिर अब यह क्या विषय है, परमार्थ विज्ञान? जी हाँ, ब्रह्म को आदि गुरु शंकराचार्य ने परमार्थ कहा है, पारमार्थिक सत्ता के रूप में स्वीकार किया है। किसको? ब्रह्म को। तो शिव सूत्र इस विषय को, परमार्थिक विज्ञान के इस विषय को कि परमार्थ का विज्ञान क्या है, दसम सूत्र के अंदर, दसम क्षमा करें, दसम श्लोक में स्पंद कारिका में इसको स्पष्ट किया जा रहा है, इसी विषय को समझाया जा रहा है। तदा अस्या कृत्रिमो धर्मो, ध्यान से समझना, ज्ञत्व कर्तृत्व लक्षण यतस्तदिप्सितं सर्वं जानाति च करोति च। क्षोभ के विलीन हो जाने पर, क्षोभ क्या है? सुख और दुख की संवेदनाएं ही क्षोभ है।
मित प्रमाता का जो प्रमाता है, इसका सहज स्वभाव सिद्ध ज्ञातृता एवं कर्तृता रूप धर्म अनावृत रूप से प्रकाशित हो उठता है। मतलब अनावृत हो जाता है स्पंद का जो धर्म है, जिससे कि वह अपने समस्त आकांक्षित विषयों को जानने भी लग जाता है और निष्पादित भी करने लग जाता है, निष्पादित भी करने लग जाता है। अर्थ क्या हुआ, मतलब क्या हुआ? क्षोभ के लीन हो जाने पर, अर्थात संवेदनाओं का जो सुख दुख की संवेदनाओं का जो क्षोभ है वो लीन हो जाए, आत्मस्वरूप के सहज धर्म, ज्ञात्व, कर्तृत्व आदि, मतलब कि कर्तृत्व और ज्ञत्व, मतलब ज्ञानी होने का भाव और कर्ता होने का जो भाव है, वह स्वभाव रूप में स्थिर हो जाता है, स्वभाव में चला जाता है, मतलब मूल स्वभाव को योगी प्राप्त करता है। ना उसके अंदर ज्ञाता का भाव रहेगा, ना कर्ता का भाव रहेगा। अल्पहंता में, अल्पहंता ज्ञातव्य कर्तृत्व भाव को अल्पहंता में है, वह पूर्णता को प्राप्त होकर पूर्णाहम रूप से मैं जानता हूँ, मैं करता हूँ, यह स्वरूप से मूल प्रकृति में स्थित हो जाता है। मूल प्रकृति में स्थित हो जाता है मतलब स्पंद में स्थित हो जाता है। स्पंद में स्थित होकर संपूर्ण कर्तापन के भाव और ज्ञातापन के भाव से मुक्त हो जाता है। फिर योगस्थ पुरुष जो ऐसा हो जाता है उसे कहते हैं योगस्थ पुरुष। तम धिष्ठात्री भावेन स्वभावम वलोकयन स्वयमान इवास्ते यस्तस्येय कुस्मृतिः कुतः। जब यह सब में अनुस्यूत सर्व सामर्थ्य युक्त आत्म स्वभाव में प्रतिष्ठित हो जाता है, जब योगी मूल स्वभाव में स्पंद में प्रतिष्ठित हो जाता है, तो उसके उसमें स्थिति होने के कारण सर्वव्यापक स्वभाव से स्थित हुआ आश्चर्यवत अपने आप को देखता है, तथा तब अविद्या के विलय हो जाने के कारण उसका संसरण नहीं होता। जब अविद्या का भी विलय हो जाएगा, वह मूल स्वभाव में स्थित हो गया, तो उसका संसरण, उसका पुनरावृत्ति नहीं होती फिर।
न अभावो भाव्यता मेति न च तत्रास्त्य मूढ़ता यतो अभियोग संस्पशस्ति दास्यदिति निश्चय। अर्थात उसकी अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वह मूढ़ता के भाव जैसा नहीं है, वह तो नित्य ही उदित चिदरूप से अनुभव किया जाता है। अब एक बात बताइए, अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए, इसका मतलब क्या है, जरा आप समझने का। इसलिए स्पन्द कारिका, स्पन्द कारिका बहुत सहज नहीं है। बहुत बड़ी बात यहां पर कही जा रही है। एक बात बताइए मुझे कि यह कैसे पता चला कि शून्य अवस्था होती है? इस शून्य अवस्था को ही अभाव समाधि कही गई है। अभाव, जहां कोई भाव नहीं है, अभाव समाधि जहां कोई भाव नहीं है। प्रश्न ये उठता है कि बिना भाव के इसका ज्ञान कैसे हो गया कि अभाव समाधि होती है या शून्य अवस्था होती है? ठीक है, एक तो ये प्रश्न है। दूसरी बात यहां पर जो इस श्लोक में जो यहां कहा जा रहा है कि अभाव का भा, उसकी अभाव रूप में भावना नहीं करनी चाहिए, क्योंकि वह मूढ़ता के भाव जैसा नहीं, वह तो नित्य ही उदित चिद रूप से अनुभव किया जाता है। क्या यह लाइन समझ में आ रही है? क्या यह लाइन समझ में आ रही है? तो बताइए क्या कहा जा रहा है यहां पर। उसकी अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए क्योंकि वह मूढ़ता के भाव जैसा नहीं है। अगर आप अभाव रूप में उसकी भावना करेंगे तो यह मूर्खता होगी। वह तो नित्य ही उदित चिद रूप से अनुभव किया जाता है। व्युत्थान दशा में उसका स्मरण चिद रूप से ही होता है। सुषुप्ति के समान मूढ़ भाव से उसका स्मरण नहीं होता। इसलिए उसकी नित्य अनुभव रूप या चिद रूप से ही भावना करनी चाहिए, अजित रूप या अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए। अब एक बात बता दो, अभाव रूप की भावना, अभाव रूप की भावना करना मूढ़ता है, मूर्खता है। उसकी अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए। इसका मतलब क्या है? अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए।
अभाव रूप से भावना नहीं करनी चाहिए। जी हाँ, यह बहुत बड़ी बात है। मैं इस बात को अनेकों बार इस चैनल पे बता चुका हूं, अनेकों बार। जब भी साकार निराकार की मैं चर्चा करता हूं, मैं बता देता हूं कि निराकार की भावना संभव नहीं है, मात्र साकार की भावना ही संभव है। कितनी बार बता चुका हूं कि निराकार की भावना संभव नहीं है, मात्र साकार की भावना ही संभव है। यही बात यहां कही जा रही है, क्योंकि परम तत्व भावातीत है और जो भावातीत है उसकी भावना कैसे करोगे? तो अभाव की भावना मत करो। अभाव की भावना करना मूढ़ता है। अभाव की भावना करना मूढ़ता है। जो तत्व अभाव है, अर्थात अभाव कहने का मतलब जहां कोई भावना नहीं है, बियॉन्ड इमोशंस है, आपकी विचारधारा से परे है, आपके थॉट लेवल से परे है जो जो परम तत्व, अगर आप उसकी भावना करते हो तो यह मूर्खता है। यह सूत्र कहता है अगर आप उसकी भावना करते हो तो आप उसकी भावना कर ही नहीं पाओगे। मूर्खता क्यों है? क्योंकि आप उसकी भावना कर ही नहीं पाओगे, असंभव है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ब्रह्म की पूजा नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि वो भावातीत है और पूजा भावना का विषय है। यदि आप कृष्ण की पूजा करते हो तो आप कृष्ण को देवता रूप में पूज रहे हो, ना कि ब्रह्म रूप में। ये ध्यान रखिएगा। जब आप कृष्ण की पूजा कर रहे हो तो आप कृष्ण को देव रूप में पूज रहे हो, ना कि ब्रह्म रूप में, क्योंकि ब्रह्म रूप में पूजोगे तो वो मूर्खता कहलाएगी। अभाव का भाव करना ही मूर्खता है, करो ही मत। तो जब आप भगवान कृष्ण की मंदिर में पूजा करते हैं या अपने घर में पूजा करते हैं, अभी जन्माष्टमी हुई थी, तो आप कृष्ण की देव रूप में ही पूजा कर रहे हैं, ना कि ब्रह्म रूप में।
जैसे मिठाई मिठाई कहने से मुंह मीठा नहीं होता, यही तो आदि गुरु शंकराचार्य समझा रहे हैं। नागच्छति बिना पाणम व्याधिर औखद शब्दता बिना अपरोक्ष अनुभवम ब्रह्म शब्द न मुच्यते। ब्रह्म ब्रह्म कहने से कोई ब्रह्म नहीं होगा। जैसे कि औषधि का नाम लेने से बीमारी दूर नहीं होगी। धन धन कहे धनी जो होए तो निर्धन रहे ना कोई। अगर धन धन कहने से कोई धनी हो जाएगा तो निर्धन संसार में कोई नहीं रहेगा फिर। तो इस विषय को समझना, अगर अभाव की भावना करोगे तो वो मूर्खता है। कहने का तात्पर्य है, अगर अभाव की, अगर कल्पना करोगे कि परमात्मा तो निराकार है, जैसे कहा जाता है कई जगह निराकार संप्रदाय के लोग हैं, वो एक कल्पना करवाते हैं कि वह निराकार है, जैसे धरती आकाश बीच में निराकार कुछ भी नहीं, खाली। This is your imagination and imagination cannot be निराकार, क्योंकि इमेजिनेशन एक विकल्प वृत्ति है। पतंजलि योग सूत्र में कल्पना को विकल्प वृत्ति माना गया है। मन के क्षेत्र में जो भी आ रहा है वो भावातीत नहीं है, ठीक है। तो जब अभाव का भाव करोगे तो वो मूढ़ता है, वो मूर्खता है। तो कहीं आप निराकार की कल्पना तो नहीं कर रहे कोई, ध्यान रखिएगा, निराकार की कल्पना मत कीजिएगा। तो कल्पना जब कर लोगे तो फिर वहां तक पहुंचने का प्रयास नहीं करोगे, योग नहीं कर पाओगे। इसलिए योग मार्ग है सगुन से निर्गुण का, प्रारंभ सगुन से होता है। दिस इज द, और यही फिनोमेना जो था ऋषि महर्षि अरविंदो, श्री अरविंदो ने अपने ट्रांसफॉर्मेशन में दिया था, इवोल्यूशनरी थ्योरी में दिया था, इंटीग्रल योगा में बताया है, dipolar nature of reality from this to this, matter to spirit, ठीक है। तो भाव से अभाव की यात्रा, भावना से भावातीत की यात्रा शुरू होती है। तो अभाव का कभी भाव नहीं हो सकता। अगर ऐसा होगा तो आप मूढ़तापूर्वक कुछ कार्य कर रहे हैं कि आप उस निराकार तत्व की कल्पना करने में लगे हैं, उसको भावना में लाने में लगे हैं, ठीक है। कुछ ऐसी बात यहां समझाई गई है। तो अभाव का कभी भाव नहीं हो सकता। लेकिन अब प्रश्न ये उठता है, तो फिर यहां पर शुन्य अवस्था का वर्णन कैसे हो रहा है? क्योंकि हम जो यहां पर वर्णन कर रहे हैं वो तो भावयुक्त है, वह अभाव तो है नहीं।
फिर या मैं यहां पर बता रहा हूं या फिर योगियों ने फिर कैसे बता दिया कि शून्य अवस्था होती है, वो भी तो एक भावना ही दे रहे हैं। जी हाँ, भावना दे रहे हैं संकेत के रूप में, संकेत के रूप में, जैसे कि कोई माइलस्टोन है, माइलस्टोन मील का पत्थर, उस पर लिखा है दिल्ली 500 किलोमीटर, उस पर लिखा है चेन्नई 500 kilometre, then that milestone is not Chennai, that milestone is not Delhi. ठीक है, वो माइलस्टोन दिल्ली नहीं है, वो माइलस्टोन तो चेन्नई नहीं है, उतना तो आपको जाना है। तो योगियों ने जो शून्य भाव को आपको देने की कोशिश की, जो बताने की कोशिश की, वह जो शून्य भाव है वह क्या है? अभाव से प्रेरित है लेकिन अभाव नहीं है। ठीक है, यही बात अब आगे के श्लोक में यहां समझाने वाली समझाई जाएगी। ठीक है, सुनिए, ग्यारहवें सूत्र में योगस्थ पुरुष का वर्णन किया गया और फिर बारहवें तेरहवें उसको अभाव रूप से भावना करना, न अभावो भाव्यात्मेति न च तत्रास्त्य मूढ़ता, अर्थात मूढ़ता है, मूर्खता है कि आप अभाव की भावना कर रहे हो आप। यतो अभियोग संस्पशर्ति दास्यदिति निश्चय अतस्तत् कृत्रिमंगेयम सौषुप्त पदवत सदा न त्वेवं स्मर्यमाणत्वं तत्त्वं प्रतिपदते। व्युत्थान दशा में उसका स्मरण चिद रूप से ही होगा, चित्त रूप से हम उस अवस्था में जाएंगे। सुषुप्ति में समान मूढ़ भाव से उसका स्मरण नहीं होता, इसलिए उसकी नित्य अनुभव रूप या चिद रूप से ही भावना हो सकती है, अजित या अभाव रूप से नहीं करनी चाहिए। और इसी को साधन का विज्ञान समझाते हुए कहा जा रहा है कि चित्त रूप से जब आप शून्य अवस्था को प्राप्त कर चुके हैं तो आप भावना कर सकते हैं, because you have experienced. मतलब कि मैंने मिठाई खा ली, I have tested it, मैंने इसको टेस्ट कर लिया, स्वाद ले लिया।
तो जब इसको टेस्ट कर लिया, स्वाद ले लिया, तो फिर अगर जब नहीं भी खाया होगा तो मुझे पता है कि स्वाद कैसा है। तो वैसे ही योगी अपनी साधना से, अपने नाद ध्यान से, अपने नादानुसंधान से जब वो शून्य की अवस्था में बिल्कुल चले जाते हैं तो वहां अभाव होता है, वो अभाव की अवस्था। लेकिन जब वहां से लौट आते हैं तो उनको पता होता है कि उन्होंने क्या अनुभव किया, उस समय उनको वो अनुभव पता होता है, तो वो उसकी भावना करते हैं। कार्यकर्तृत्व संज्ञक यह द्वैत रूप अवस्था भोग्य भोक्ता रूप है। इसमें जब भोग्य रूप कार्य का लय हो जाता है तो भोक्ता रूप कर्तृत्व का भी लय हो जाता है। जब भोगना बंद कर दोगे, जब इंद्रियों से भोग बंद होगा तो भोक्ता अपने आप लय कर जाएगा, क्योंकि भाई भोग रहेगा तभी तो भोक्ता रहेगा, कार्य रहेगा तभी तो कर्ता रहेगा। जब कोई कार्य ही नहीं है तो कर्ता कहाँ से रहेगा? तो कार्य के लय होने से कर्ता का भी लय हो जाता है, अर्थात पूर्ण हंता भाव से अहमति प्रत्यय और इदम का उदय और अस्त एक साथ ही हो जाता है। भोक्ता और भोग, कर्ता और कार्य, इन सब का लय हो जाता है। फिर योगी को परमार्थ अवस्था प्राप्त होती है। परमार्थ अवस्था प्राप्त होती है जिसके लिए कहा जा रहा है कार्योन्मुख प्रत्यनो यह केवलम सो अत्र लुप्यते तस्मिन् लुप्यते विलुप्तो अस्मित्य बुद्धा प्रतिपद्धते। कार्य संपादन का जो बाह्य इंद्रिय व्यापार है, कार्य संपादन का जो बाह्य इंद्रिय व्यापार है, केवल उसका ही लोप होता है। अर्थात बाह्य इंद्रियां व्यापार व्यापार पूर्ण स्वभाव में सामर्थ्य रूप से लुप्त होने से उसको साधक जड़ प्रकृति में हुआ ही अनुभव करता है, परंतु भाव का नाश नहीं होता। पहली अवस्था क्या है कि भाव का नाश नहीं होता, कार्य और कर्ता का तो गया काम, लेकिन अभी भी सूक्ष्म रूप से भाव का अस्तित्व है, तो भाव का नाश नहीं होता। अर्थात साधक अपने को चित्त रूप से ही अनुभव करता है। योग मार्ग के द्वारा यह संभव है।
भोग्य और भोक्ता का तो लय हुआ, लेकिन भाव का पूर्ण लय नहीं होता। महर्षि पतंजलि ने कैवल्य पाद में इस विषय को बहुत और भी स्पष्ट रूप से हमें वहां पर वर्णन इसका मिलता है। ठीक, समाधि की अवस्था, परमार्थिक अवस्था यहाँ पर आ जाती है। नतु योऽन्तर्मुखो भाव सर्वाज्ञादि गुणास्पदम तस्य लोपः कदाचित् स्यादन्यस्यानुलंभनात्। अंतर्मुख चक्रारूढ़ स्वभाव के जो सर्वज्ञतादि भाव है, जिनके आश्रित गुण है, उनका नाश नहीं होता। अपितु द्वितीय के अन्य रूप में उपलब्ध न होने पर अपने स्वरूप की व्योमवत चिद रूप से सर्वत्र ही अनुभूति रहती है, क्योंकि यहाँ पर स्पंद की प्राप्ति होती है। यह जीव यहाँ पर जड़ के प्रति, भोग्य और भोक्ता के प्रति, कार्य और कर्ता के प्रति जो भाव था वह तो खत्म होगा, लेकिन पूर्ण रूपेण भाव का नाश यहाँ पर भी नहीं होता है। जड़ के प्रति अभाव जरूर हो गया है स्पंद में, लेकिन पूर्ण अभाव नहीं हुआ है। जो सद्गुण है, जो दिव्य गुण है, जो दिव्यता का अनुभव है, उसका भाव बनता है। अब उसके बाद सर्वगतम चिद रूप की उपलब्धि जागृत आदि तीनों पदों में बोध रूप से नित्य ही रहती है, उसका कभी व्यभिचार नहीं होता। उस प्रबुद्ध दशा का नित्य जागरण ही स्वरूप है, अर्थात सुप्त और तुर्य के समान स्वप्न और जागृत दशा में त्याग भाव के द्वारा वह समान रूप से रहती है। मतलब कि जो दूसरी अवस्थाएं हैं, जागृत अवस्थाएं हैं, स्वप्न अवस्थाएं हैं, उनके प्रति त्याग भाव है, उनके प्रति त्याग भाव है, लेकिन एक दिव्य भाव यहाँ बना रहता है। ज्ञान ज्ञेय स्वरूपिण्या शक्त्या प्रमेया युतः पद्वये विभूर्भाति तदन्य तत्तु चिन्मय। ज्ञान और ज्ञेय भाव से ही भेद का संवेदन होता है। जागृत और स्वप्न के दोनों पदों में, अर्थात दोनों पाद, चतुष्पाद के दो पाद, जागृत और स्वप्न, इन दोनों भाव ज्ञान और ज्ञेय रूप से अनुभव होते हैं, परंतु सुषुप्ति और तुर्य के दो पदों में केवल चिद रूपता का अनुभव होता है।
जब तुर्य की प्राप्ति होगी तो चित्त रूपता का अनुभव होगा। विभुर्भाति तदंतत्र चिन्मयः, चित्त रूपता का अनुभव वहां पर होगा। और उसके बाद फिर कहा जा रहा है विज्ञान का स्वरूप। अब विज्ञान का स्वरूप क्या है? गुणादि स्पंद निष्पंदा। अब फिर से स्पंद को समझाया जाएगा कि योगी की अवस्था कैसी बन रही है। गुणादि स्पंद निष्पंदा समान स्पंद संश्रयात लब्धात्म लाभा सततम सयुग्यस्या परिपंथिनः। सामान्य स्पंद में ही गुणादि स्पंद रूप जगत की उत्पत्ति स्थिति है। सामान्य स्पंद में ही जो गुण, गुणों और भावनाओं का जो स्पंद है, मतलब स्पंद से स्पंद की उत्पत्ति, उसी के ज्ञान से आत्मलाभ होता है। जो स्पंद, जो मूल स्पंद है, जो मूल प्रकृति है, उसके, उसी से ज्ञान लाभ होता है, सर्वज्ञता आती है योगी के अंदर। जब वह इंद्रियों के प्रति जो भावनाएं हैं, कर्ता और कार्य का, भोग और भोक्ता का, उससे परे जाकर, उन सभी भावनाओं से परे भावातीत होकर जब वह स्पंद को जानता है, वहां पर स्पंद रूप जगत की उत्पत्ति और स्थिति है, उसी के ज्ञान से आत्मलाभ होता है। तो जब वह मूल स्पंद को जान लेता है तो संपूर्ण प्रकृति का ज्ञान हो जाता है, संपूर्ण सृष्टि का ज्ञान हो जाता है, ज्ञान लाभ होता है। उसी के ज्ञान से आत्मलाभ होता है, क्योंकि वह उस आत्म तत्व से ही एकाकार है। वह जो स्पंद है, वह जो मूल प्रकृति है, वह उस ब्रह्म से एकाकार है। इसीलिए उस मूल प्रकृति को प्राप्त होकर, मूल स्पंद को प्राप्त होकर, संसार में जितने भी स्पंद के रूप हैं, जैसे कि मिट्टी को जान लिया तो मिट्टी के अनेकों रूप हैं। घड़े के रूप में भी मिट्टी है, कुल्हड़ के रूप में भी मिट्टी है। पहले लोग कुल्हड़ में चाय पीते थे। मिट्टी अनेक रूप है, मिट्टी की मूर्ति बना दो तो उसमें भी तो मिट्टी है, लेकिन मिट्टी का ज्ञान हो गया, मूल प्रकृति का ज्ञान हो गया, तो फिर बाकी मिट्टी से बने जितनी भी चीजें हैं उनका ज्ञान हमें हो जाता है।
मिट्टी से बनी जितनी भी चीजें हैं उनकी समझ पैदा हो जाती है। अर्थात दोनों जगत और आत्मा का भान इसी सामान्य स्पंद के आश्रय से होता है। इसे कहा गया है सामान्य स्पंद। गुणादि स्पंद निष्पंदा सामान्य स्पंद संश्रयात। गुणादि स्पंद एक स्पंद है जो गुणों, जिसमें गुण गुथे हुए हैं, त्रिगुणी, तीन गुण उसमें गुथे हुए हैं और उससे सृष्टि हो रही है, त्रिगुणात्मक सृष्टि हो रही है, लेकिन वह गुथे हुए हैं, वह स्पंद का स्वरूप नहीं है। ठीक है, तो जब मूल स्पंद में योगी चला जाता है, मूल स्पंद से जुड़ जाता है, तो संपूर्ण प्रकृति का रहस्य उसे समझ में आ जाता है, संपूर्ण ज्ञान उसे आ जाता है और साथ ही साथ संपूर्ण शक्तियां भी उसके अंदर प्रकट होती हैं, सिद्धियां भी उसके अंदर प्रकट हो जाती हैं। प्रकट क्या हो जाती हैं? ज्ञान हो गया तो सिद्धि भी हो गई, क्योंकि यह समान स्पंद ही दोनों को अविरोधी भाव से धारण किए हुए है, दोनों जगत और आत्मा। यह जो स्पंद है, यह जो सामान्य स्पंद है, गुणादि स्पंद निस्पंदा समान स्पंद संशयात, यह जो समान स्पंद है, सामान्य स्पंद है, यही एक तरफ, अब इसको कैसे समझाया जा रहा है, समझ में बात आ रही है सामान्य स्पंद को। यह जो सामान्य स्पंद है, एक तरफ सृष्टि को, दूसरी तरफ ब्रह्म को जोड़े रखता है, ब्रह्म को जोड़े रखता है। यह कनेक्टिंग लिंक है, यह सामान्य स्पंद। कुछ इस प्रकार से इसका वर्णन किया जा रहा है। ठीक है, तो यह सामान्य स्पंद ही दोनों को अविरोधी भाव से धारण किए हुए है, इसलिए इस सामान्य स्पंद को ही समझ लेना चाहिए। कहने का मतलब यह है, स्पन्द कारिका यह कह रही है कि प्रकृति को समझो, क्योंकि कई बार तुम्हें ब्रह्म समझ में नहीं आता। ब्रह्म की बातें करने से लगता है कि भाई क्या कोई बस हम कहीं ऊपरी बात को सोच रहे हैं। नहीं, you try to understand the vibrations. यह मन कैसे काम कर रहा है, विचारों के स्पंदन क्या है, मन का स्पंदन क्या है, हर प्रकार के स्पंद को समझिए और DHYAN YOG से सूक्ष्म संवेदनाओं को समझिए, और ऐसा करते करते आप मूल स्पंद में चले जाइए। जब आप मूल स्पंद, सामान्य स्पंद, उसको सामान्य स्पंद कहा जा रहा है, जब आप समान, क्योंकि संपूर्ण संसार उस स्पंद से ही निर्मित है, संपूर्ण संसार वाइब्रेशनल है।
वाइब्रेशनल है। और इस संपूर्ण वाइब्रेशंस के पीछे एक यूनिवर्सल वाइब्रेशन है, एक सामान्य वाइब्रेशन है, एक सामान्य स्पंद है। योगी उस सामान्य स्पंद को प्राप्त करके प्रकृति के संपूर्ण रहस्य को जान जाते हैं, संपूर्ण ज्ञान को प्राप्त कर लेते हैं। अब शून्य की अवस्था है और वो वहां से शून्य का भी अनुभव कर लेते हैं। हाँ, शून्य में लीन तो नहीं हुए लेकिन अनुभव कर लेते हैं, तो वह उनका अनुभव है, ये उनकी कल्पना नहीं है। उन्होंने अभाव की भावना नहीं की, उन्होंने अभाव को प्राप्त किया है, भावातीत अवस्था में वो गए हैं। ठीक है, तो there is a common vibration, सामान्य स्पंद, कॉमन वाइब्रेशन या फिर रूट वाइब्रेशन है वो, उसी से सब कुछ निकला है, दूसरे वाइब्रेशन निकले हैं और संपूर्ण वर्ल्ड जो है एक वाइब्रेशन के रूप में है, एक वेव फॉर्म में काम कर रहा है। यहाँ तक कि सुख दुख जन्म मृत्यु अगर हम बहुत बृहत रूप में देखेंगे तो सबके भीतर एक स्पंद है, सबका रूप स्पंद की तरह काम कर रहा है और उन सबके पीछे एक सामान्य स्पंद है। योगी जब उस स्पंद में अपनी स्थिति को स्थापित कर देता है तो परमानंद का अनुभव करता है, वही शून्य का अनुभव करता है। तो यही है। अब जो शून्य से लौट कर आया वो शून्य के बारे में बताएगा, प्रेरणा देगा। लेकिन जो बिना जाने और बिना समझे निराकार ब्रह्म की कल्पना कर रहे हैं या अभाव की कल्पना भावना में कर रहे हैं तो वो मूर्खतापूर्ण है। ये पहले ही कह दिया गया कि जबरदस्ती हम निराकार की कल्पना करेंगे तो कल्पना ही है वो, फिर फिर वो साकार ही है फिर, इसलिए उसकी कल्पना नहीं हो सकती। तो उस महास्पंद में, जिसे सामान्य स्पंद कहा जा रहा है, वह क्या है? वह महास्पंद है। उस महास्पंद की प्राप्ति होनी चाहिए। योगी उसमें जाकर विज्ञान को प्राप्त करता है और फिर ज्ञान बंधन को भी तोड़कर अंत में शून्य में जाकर लीन होता है। तो इस प्रकार से चर्चा आगे बढ़ती है। फिर अगर कोई विज्ञान को नहीं जानता है तो उससे बहुत हानि भी होती है। अर्थात उस सामान्य स्पंद को नहीं जानता, मूल स्पंद को नहीं जानता, उस महास्पंद को नहीं जानता।
उस स्पंद को ही शक्ति रूप में बताया गया है। इसीलिए तुलसीदास जी क्या लिखते हैं, उद्भव स्थिति संहार कारणिम क्लेशहारणिम सीतानतो अहम रामवल्लभाम सर्वश्रेयस्करिम सीतानतो अहम रामवल्लभाम। मतलब सीता जी कौन है? उद्भव स्थिति संहार करने वाली, उद्भव स्थिति संहार करने वाली, सर्व श्रेयस्करिम, सबका श्रेय। तो उस स्पंद को शक्ति रूप में देखा गया है और उसकी, लेकिन उस स्पंद तक पहुंचना योग मार्ग इसलिए बताया गया। अब यहां पर योग मार्ग नहीं बताया जाएगा स्पन्द कारिका में, क्योंकि बता दिया गया ना, शांभव उपाय बता दिया, शाक्त उपाय बता दिया, आणव उपाय बता दिया। अब उस स्पंद की महिमा, अब वो स्पंद क्या कर रहा है, वह जो मूल स्पंद है, सामान्य स्पंद है, वह अविरोधी स्वभाव से, मतलब कोई विरोध नहीं है, वह अविरोधी स्वभाव से सृष्टि और ब्रह्म इनको भी धारण किए हुए है। एक तरफ उसके सृष्टि है, मतलब सृष्टि प्रलय इंद्रिय गति है, भावनात्मक सृष्टि है, और दूसरी तरफ पूर्णतः भाव से शून्य परब्रह्म है, शिव है। तो शून्य, स्पंद और प्राण, शून्य, स्पंद और प्राण। शून्य तो वो ब्रह्म हो गया, स्पंद बीच में हो गया, और प्राण से जागृत जगत, अर्थात अवेकनिंग वर्ल्ड जो है, जहां पर हम अवेकेंड हैं, तरह तरह की चीज़ें एक्सपीरियंस करते हैं, सेंस ऑर्गन्स इंद्रियों से करते हैं, सुख दुख अच्छा बुरा जो भी हम एक्सपीरियंस करते हैं ड्यू टू सेंसेस ही तो करते हैं, ठीक है। तो यह स्पंद का रहस्य प्रकट करने का प्रयास किया गया, और साथ में योगी की अभाव अवस्था, अभाव अवस्था, अभाव समाधि, शून्य अवस्था में योगी पहुंच जाता है। वह मूल स्पंद में जब पहुंचेगा, जब वो सामान्य स्पंद में पहुंचेगा अपने DHYAN YOG से, तब जाकर उसे शून्य का अनुभव और आनंद, ब्लिस। ब्लिस क्यों आ रहा है? जब पूर्ण रूप, रूपेण शून्य में जाएगा तो ब्लिस भी नहीं रहेगा, वहां से वापस भी नहीं लौटेगा। लेकिन जब वो स्पंद में जाता है और वहां पर अभाव का अनुभव करता है, शून्य का अनुभव करता है, वो सामान्य स्पंद, और वहां से लौटा हुआ योगी हमें बताता है कि परमानंद क्या होता है, शून्य क्या होता है।
फिर वो संकेत मात्र देता है, प्रेरणा मात्र देता है, मील का पत्थर देता है। और शास्त्र भी वही काम कर रहे हैं। लेकिन बिना उस मूल स्पंद में गए, बिना विज्ञान को समझे, बिना अध्यात्म को समझे अगर कोई कहता है कि परमात्मा निराकार बस, तो वह मूढ़तापूर्वक उसको बताया जा रहा है। अभाव की भावना नहीं करनी चाहिए। ठीक है, चलिए इसी के साथ यह गूढ़ विषय है, बड़े गूढ़ विषयों को स्पंद कारिका में लिया गया। इसका नाम ही है स्पंद कारिका। तो स्पंद शब्द ही अपने आप में बहुत रहस्यमयी है। स्पंद शब्द ही अपने आप में बहुत रहस्यमयी है। ठीक है, किसी प्रकार की कल्पना का प्रयोग मात्र मूर्खता होगी। ठीक है, प्रेरणा प्राप्त करने तक ठीक है, लेकिन कल्पना करके अगर कोई कहे कि मुझे स्पंद समझ में आ गया तो नहीं होता ऐसा। ध्यान योग से ही, ध्यान के द्वारा ही, हाँ कल्पना मात्र प्रेरणा तक के लिए करे कि हाँ प्रेरणा लेना है इसलिए, तो फिर ठीक है कल्पना या उसका भावना करना, लेकिन उसका वास्तविक अनुभव तो ध्यान योग से ही संभव बताया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आप क्या कहते हैं। नवजोत नाथ जी, जगत नारायण जी, राधा श्याम अरोड़ा, राधे श्याम अरोड़ा जी, नरसा राम जी, राम गोपाल जागीर, रविंद्र मकवाना, शिखर शर्मा, अवनी प्रधान, अजीत अपराजित, रमेश पेशवानी, उषा श्रीवास्तव, सीताराम माली, जलाराम रायका, सविता नायक, अजय कुमार राम, विनोद के सूद, पवन कुमार गुप्ता जी, श्वेता राय सिन्हा जी, बहुत अभिनंदन, माधुरी कोल्हे जी, विष्णु चंद्र मौर्य जी, रामविलास जी, रतन सिंह जी, शिखर शर्मा, रूपलाल विश्वकर्मा, ब्रिज भान जटाधारी, सतीश कुमार जी, आशा रानी जी, कन्हई कुमार, स्मिता सावंत, अवधेश कुमार, सुजाता देसाई, अर्जुन पाटिल, दिनेश भाई, जोगिंदर सिंह, राजू पाल जी, रामनिवास मीना, सविता नायक, राम लखन राजपूत, शंकर प्रसाद, प्रथमेश। ऐसा लगता है कि एंड ना हो, डेली दो या तीन घंटे सुनता हूँ। ठीक। रविशंकर चौहान जी, बिमला शाह जी, शर्मानंद पंडित, विंदेश्वरी मिश्रा, योगेंद्र पंडित, लखेंद्र राम, हीरा लाल यादव, गणेश पवार, सुनील राजभर।
श्राप और वरदान के प्रति इनकी कार्य प्रक्रिया किस तरह से कर्म को फलीभूत करने में सहायक है, ये बताया जा चुका है, पहले भी इस पर हम एक वीडियो कर चुके हैं श्राप और वरदान के ऊपर। कर्म है, जब आप करेंगे तो कर्म ही है फिर, ठीक। अशोक गोयल, किशोर ककादिया, चंद्र शर्मा, रमेश शाहत, अशोक माली जी, पंकज सोनी जी, अजित जी, खास रश्मि, बहुत अभिनंदन है आप सभी को। कल फिर मिलते हैं लाइव चर्चा में, स्पन्द कारिका में आगे के विषय हम लेंगे और उन्हें समझने का प्रयास करेंगे, आगे के श्लोकों पर चर्चा करेंगे, ठीक है। बहुत बहुत आभार आप सभी का, जुड़े रहें, बने रहें। और DHYAN YOG का COURSE, DHYAN YOG का COURSE चल रहा है, लेकिन जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं अब सितंबर के महीने में ही ज्वाइन कर पाएंगे। उसके लिए थोड़ी प्रतीक्षा करें कि कब उसका डिटेल आपको मिलता है, कब बताया जाता है कि DHYAN YOG का COURSE शुरू हो रहा है। कुछ दिनों में उसकी भी सूचना मिलेगी, लगभग इस महीने के अंत तक, सितंबर महीने से शुरू होने वाले DHYAN YOG के COURSE की सूचना आपको दी जाएगी। तब तक आप प्रतीक्षा करें, ठीक है। और साथ ही कहा गया था कि इंडियन फिलॉसफी या फिलॉसफी के ऊपर हम एक COURSE लाएंगे। अभी उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें विचार किया जा रहा है कि इस COURSE को कैसे शुरू किया जाएगा, इंडियन फिलॉसफी पर शुरू किया जाए या फिलॉसफी पर शुरू किया जाए, ये सभी चर्चा हम इसको हम समझेंगे। तो एक उस COURSE की डिज़ाइनिंग चल रही है, उस पर कार्य चल रहा है, विचार चल रहा है उसके ऊपर कि COURSE का प्रारूप, क्योंकि जो टेक्स्ट बुक में पढ़ जो पढ़ा जाता है, जो दर्शन टेक्स्ट बुक्स में पढ़ाया जाता है, उनका जो बताने का तरीका होता है वैसे तो नहीं बताया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर तो वीडियोस मिलेंगी आपको। तो समझते हुए बहुत सारी बातों को साथ में विश्व दर्शन का, विश्व दर्शन की छवि को साथ में इन्वॉल्व किया जाएगा, वर्ल्ड फिलॉसफी को, और फिर साथ ही साथ भारतीय दर्शन, इंडियन फिलॉसफी को हम समझने का प्रयास करें, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से यह course आगे आपको मिलने वाला है। कब तक आता है थोड़ी प्रतीक्षा करें तो अवश्य आपको प्राप्त होगा। और DHYAN YOG का course, अभी बहुत सारे course इंट्रोड्यूस होंगे युवाओं के लिए भी, और जो विदेशों में रहने वाले जो युवा हैं, एनआरआईज हैं, बहुत सारे लोग हैं जो फॉरेन कंट्री में रहते हैं, भारतीय लोग, लेकिन अपने धर्म संस्कृति से जुड़े हुए रहना चाहते हैं और चाहते कि वो तो जुड़े रहे, लेकिन न्यू जनरेशन जो उनकी वहाँ पर है वह भी उसको जाने समझे, तो उनके लिए भी एक विशेष course की तैयारी चल रही है। इन सभी पर कार्य किया जाएगा, लेकिन समय लगता है, कुछ भी अच्छा कार्य करने के लिए समय लगता है। और दूसरा अन्य व्यस्तता भी है, दूसरी व्यस्तता भी मेरी रहती है, तो इसलिए कुछ ऐसी समस्याएं सामने आती हैं। और संपर्क भी बहुत सारे लोग करते हैं, तो आप अगर संपर्क करते हैं तो फ़ोन करने के बजाय आप Whatsapp मैसेज कीजिए और Whatsapp मैसेज में ही अपना प्रश्न पूछिए, ठीक है। Whatsapp मैसेज में ही आप अपना प्रश्न पूछिए कि आपका प्रश्न क्या है, उसको वहीं पर समय निकालकर उत्तर देने का प्रयास किया जाएगा। क्योंकि अब बहुत सारे लोग संपर्क करते हैं तो सबको समय दिया जा सके यह संभव नहीं हो पाता, यह संभव नहीं हो पाता, ठीक है। और दूसरी बार, कई बार ऐसे लोग भी सामने आते हैं। अभी मैं एक घटना आपसे शेयर करता हूं। एक महानुभाव सामने आए, कुछ दिनों पहले की बात है। फ़ोन किया उन्होंने एक बार, दो बार, तीन बार, समय ना होने के कारण, वैसी अवस्था ना होने के कारण, और नंबर सेव नहीं होता, पता नहीं किसका है, तो आप कई बार फ़ोन नहीं उठाते हैं और वैसे भी व्यस्त हैं। तो उन महानुभावों ने मुझे मैसेज किया, Whatsapp मैसेज किया और Whatsapp मैसेज कर कर कहा कि गुरुजी, मैंने आपको सच्चे दिल से अपना गुरु मान लिया है, मैंने अपने आप का समर्पण कर दिया है, अपना समर्पण आपको कर दिया है, सच्चे दिल से गुरु मान लिया है, कृपया आप मेरा फ़ोन उठाइए, मुझे समय दीजिए बात करने का और मुझसे मेरे कुछ प्रश्न हैं उसका उत्तर दीजिए। मैंने कहा आप Whatsapp पर ही पूछ लीजिए।
तो उन्होंने कुछ लिखा नहीं लिखा, किया नहीं किया, कुछ समझ में नहीं आई बात। समस्या ये है कि आपने गुरु भी मान लिया है, आपने समर्पण भी कर दिया है, लेकिन चलना तो अपनी मर्जी से चाहते हैं, चलना तो अपनी मर्जी से चाहते हैं। वास्तव में कुछ लोग गुरुजी गुरुजी एक दबाव बनाने के लिए कहते हैं कि भाई इनको हम प्रिविलेज दे देंगे, एक एक बड़ापन दे देंगे तो ये थोड़े से हमारे बंधन में आएंगे। तो मैं तो बड़ा विचित्र टाइप का आदमी हूँ इस मामले में, ठीक है। मैं किसी से मिलने भी जाता हूँ तो कोई गुरु जी वाला बनकर नहीं जाता हूँ, कोई ऐसा वेश धारण करके नहीं जाता हूँ। तो थोड़ा सा धैर्य रखिए और अपना प्रश्न धैर्यपूर्वक करिए। आपने समर्पण कर दिया है, आपने गुरु मान लिया है, तो वो आपके वचनों में नहीं बल्कि कर्म में दिख जाना चाहिए। वाकई में आपने गुरु जी मान लिया है तो वो आपके कर्म में दिखना चाहिए, वचनों में नहीं दिखना चाहिए। वचनों में तो फिर जैसे राजनेता लोग दबाव बनाने के लिए बहुत तरह के शब्दों का प्रयोग करते हैं, वो उस तरह से बात चली जाएगी। तो सच्चे दिल से गुरु मान लिया है तो फिर गुरु आज्ञा को मानना पड़ेगा, ये अवस्था बनेगी फिर। नहीं तो आपने अभी गुरु नहीं माना है, इसका अर्थ यही होगा। आप बस बोल रहे हैं गुरु जी गुरु जी, लेकिन माना नहीं। तो बहुत बड़ी बड़ी बातों में मैं विश्वास नहीं करता, ठीक है। बहुत it is easier to say principles than to follow it. बड़े बड़े सिद्धांतों को हाँकना बहुत आसान है, लेकिन उनको फॉलो कर पाना उसी के लिए मुश्किल हो जाता है जो बड़े बड़े सिद्धांत हाँकता है। इसलिए ये चैनल आपको बहुत बड़ा आदर्श देने के लिए मैं यहाँ पर नहीं, ये चैनल है कि भाई मैं किसी को यहाँ, इसलिए चैनल से मैं आपको योग अध्यात्म की बातें बतलाता हूँ। मैं मोरालिटी स्प्रेड बहुत कम करता हूँ यहाँ से, आपने देखा होगा, क्योंकि मोरालिटी कोई ज़बरदस्ती थोपने वाली चीज़ नहीं है। हमको शराब नहीं पीना चाहिए, ये हमारी समझ होनी चाहिए, ना कि हमारे ऊपर थोपा होना हुआ होना चाहिए। The morality should come in the form of understanding, in the form of experience, ठीक है। तो इसीलिए मोरालिटी जो है वो एक्सपीरियंस के रूप में आना चाहिए। ये नहीं कि गुरुजी का डंडा लगा हुआ है कि ऐसा करो बेटा, जी नहीं, वैसे योग नहीं होता, वैसे अध्यात्म नहीं होता।
ठीक है, आपकी अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए कि आपको मोरल होना है, आपकी समझ होनी चाहिए। इसलिए जब हम योग मार्ग पर चलते हैं तो हम, हमारी समझ विकसित होती है, अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है। तो योग, इसलिए कृष्ण भी अर्जुन से, स्वयं भगवान कृष्ण अर्जुन को बड़े बड़े सिद्धांत नहीं हाँक रहे, अर्जुन को बहुत प्रैक्टिकल चीजें बता रहे हैं और योग का रहस्य बता रहे हैं, ना कि ये तो अर्जुन तो बोल रहा है कि मैं ब्रह्मचारी बन जाता हूँ, युद्ध नहीं करता हूँ, कटोरा मांगकर, कटोरा लेकर भी भिक्षा मांगकर जीवन व्यतीत कर लूंगा, लेकिन कृष्ण चाहते हैं कि वो युद्ध करे। ठीक है, तो गीता का परिवेश समझिए, गीता का परिवेश क्या है, उस परिवेश को खंडित कर कर गीता समझना, कभी गीता समझ नहीं आएगी, कभी गीता चरितार्थ भी नहीं हो सकती है। तो चलिए इसी के साथ विराम देते हैं। समझदार को इशारा काफ़ी है और बहुत बड़ी बड़ी बातें तभी करें जब उसको निभा पाएँ, नहीं तो ना करें। ठीक है, इसी के साथ मैं इसको विराम देता हूँ। बहुत बहुत आभार आप सभी का।